Good morning dear students Too much or too little क्या होता है जब हम बहुत जादादा खा लेते हैं या बहुत कम खाते हैं मतलब और किनकी बात की गई हैं मलब देखें पर रह्म समझेगा क्या होता जब बहुत जादा खा लेते हैं या बहुत कम मात्रा में हमको nutrients मिलते हैं अब हम इसके बारे में बात करेंगे कि जो मेजर नूट्रेंस हैं उनके बारे में पहले बात करेंगे जब हम बहुत ज्यादा खा लेते हैं कुछ नूट्रेंस जो होते हैं मेजर नूट्रेंस जो होते हैं वो जो अगर हम बहुत ज्यादा खा लेते हैं जैसा कि या fat लेंगे वो हमारा weight में convert हो जाएगा और जो लोग overweight है ठीक है उनको serious illness यानी बीमारी होने का खत्रा ज्यादा रहता है जैसा कि heart problem और उनकी liver और kidney से related problems ठीक है and after this we will know about high blood pressure high blood pressure जब heart क्या करता है blood pump करता है कहां blood vessels में जब blood pump करता है तो blood क्या करता है vessels की wall के against push होता है और जो strength होती है push करने की उसी को हम blood pressure कहते हैं blood pressure कई region से बढ़ सकता है ठीक है उन में से एक region में से एक region है over weight जब जब ज़्यादा वजन होता है तो blood pressure बढ़ जाता है जो high blood pressure होता है high blood pressure मतलब बहुँ ज़्यादा तेज मतलब बहुँ ज़्यादा strength से blood का push होना vessels की wasp है इससे क्या होता है blood vessels damage हो सकती है और heart भी damage हो सकता है ठीक है now we will look at diabetes we will know about diabetes diabetes एक प्रकार की बीमारी है जिसमें glucose का level जिसमें glucose का level जो की एक प्रकार का carbohydrate होता है ठीक है blood में वो normal से ज़्यादा होता है फिर से समझेगा diabetes में जो glucose का level होता है blood में वो normal से ज़्यादा होता है ठीक है जिन लोगों को डाइबटीज होती है उनका जो वजन होता है वेट होता है बोलॉस होता है और वो बहुत जल्दी ठख जाते हैं वो अब नार्मली थस्टी और हंगरी फिल करते हैं और उनको अक्सर यह मलब असामानता जो है यूरिनेट करने की जरूद मन बार बार यूरीन करने की आ सकता पड़ती है मलब यूरिनेट करने की आ सकता पड़ती है डाइबटीज जो है आँखों को भी नुक्सान पहुचा सकता है डाइबटीज आँखों को भी नुक्सान पहुचा सकता है ठीक है लेकिन जो ओवर्वेट होना है डियाबटीज होने के काई रीजन है लेकिन ओवर्वेट होना एक डियाबटीज होने का रिस्क बढ़ा देता है ज्यादा वेट होना ही मेंली जो है डियाबटीज क्या गरता है इंक्रीज कर देता है डियाबटीज होने का Okay, here we have finished today's class. Thank you very much.